अजीत पवार आने वाले थे उसके पहले आपने यहां पर मीडिया में कुछ इंटरव्यू दिए थे और आपने कहा था कि शरद पवार की भूमिका इस पूरे एनसीपी कांड में बहुत इंपॉर्टेंट है। और तब आपने कहा था कि अभी तो मैं अर्ध सत्य बता रहा हूं, बाकी चीजें हम समय आने पर बताऊंगा। तो आज इस मंच पे आप पूर्ण सत्य बता ही दीजिएगा कि शरद पवार की भूमिका इसमें क्या रही थी। आप शरद पवार के साथ, क्या शरद पवार कहते हैं कि हमने कभी bjp के साथ अलायंस करने के लिए ओके नहीं किया था, लेकिन अजीत पवार पार्टी के खिलाफ जाकर bjp के साथ चले गए हैं। सच्चाई क्या है? 2019 की सच्चाई आज लोगों को पता चलनी चाहिए। क्या शरद पवार का आशीर्वाद 2019 में जो हुआ उसको था या नहीं था? आपका वर्जन क्या है इसमें?
पहली बात तो यह है कि पूरी सच्चाई के लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, क्योंकि पॉलिटिक्स में एक समय होता है चीज को पूरे तरीके से उजागर करने का।
हम्म,
You have to hit at right time, so just wait for the right time. पर मैं इतना कहता हूं, 2019 में जिस समय शिवसेना ने हमको धोखा देकर कांग्रेस के साथ और एनसीपी के साथ बातचीत शुरू की और ये ध्यान में आया कि अब उद्धव जी को मुख्यमंत्री की कुर्सी बुला रही है और ये कोई अपने साथ आने वाले नहीं है, उस समय हम लोग ये विचार कर रहे थे कि अब इसके ऊपर हम क्या उपाय कर पाए। उस समय राष्ट्रवादी कांग्रेस से कुछ लोगों ने मेरे सामने प्रपोजल रखा कि हम लोग आ सकते हैं क्योंकि हम तीन पार्टी की सरकार नहीं चाहते, we want a stable government. मैंने उनको कहा कि ठीक है, मैं कुछ चर्चा करके आपको कहूंगा। फिर चर्चाएं भी हुई। उसके बाद शरद पवार जी के साथ हमारी बैठक हुई। शरद पवार जी ने यह कहा कि हम bjp के साथ आएंगे। हमने यह तय किया, जिम्मेदारी मुझ पर और अजीत पवार जी पर डाली गई। हमने बैठकर अलायंस कैसा होगा, उसमें किसको कौन सा पोर्टफोलियो मिलेगा, किसके पास कौन से जिले जाएंगे, ये सारी चीजें तय की। उसी अलायंस करने के वो जो प्रक्रिया थी, उस प्रक्रिया में ये भी तय हुआ कि चूंकि दिन खत्म होते हैं तो उसके बाद सरकार बनने को थोड़ा समय लगता है, तो राष्ट्रपति शासन लगाना पड़ेगा, तो वो लगा दिया जाए। तो सोच समझकर राष्ट्रपति शासन भी लगा। और उसके बाद at one fine morning Sharad Pawar ji ने अपना निर्णय बदल दिया और फिर अजित पवार को यह लगा कि यह सही नहीं है, क्योंकि हम इतने आगे बढ़ चुके हैं और इसके बाद इस प्रकार से निर्णय को बदलना ये विश्वासघात होगा।
हम्म।
ऐसा अजित पवार को लगा और इसलिए उन्होंने कहा मैं तो bjp के साथ जाऊंगा, जो तय हुआ है। उन्होंने पवार जी को भी बताया कि भाई जिस प्रकार से, क्योंकि आपने ये सारा अलायंस किया, आप इसको यहां तक लेकर आए और इसके बाद इस स्टेज पर ये चेंज नहीं हो सकता है और इसलिए हम लोगों ने शपथ ली। फिर उसके बाद क्या हुआ वो हिस्ट्री है, आपने सबने देखा हुआ है। तो इसलिए मैं ये कहता हूं कि हमने उस समय चर्चाएं अजित पवार जी से नहीं की थी, हमने चर्चाएं शरद पवार जी से की थी। शरद पवार जी के साथ निर्णय हुआ था। शरद पवार जी ने ऑथराइज करने के बाद ही अजित पवार और मैं बैठे थे।
तो इस बार चर्चा किससे हुई? सीधे अजित पवार से हुई कि आप इस बार भी शरद पवार से बातचीत हुई?
नहीं, नहीं, अजित पवार से हुई, लेकिन अब उनकी शरद पवार जी से क्या बातचीत हुई ये तो आप ज्यादा जान सकते हैं।